सो हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी? बार्क ने अपना एग्जाम का रिजल्ट जारी कर दिया है। कैटेगरी वन, कैटेगरी टू का जो स्टाइपेंडरी ट्रेनिंग कैटेगरी वन, कैटेगरी टू का एग्जाम हुआ था, उसके कुछ डिपार्टमेंट्स का रिजल्ट जारी कर दिया गया है, कुछ कैटेगरीज का रिजल्ट जारी कर दिया गया है। तो अभी आपको देखना कैसे है, बार्क ऑनलाइन एग्जाम डॉट कॉम की वेबसाइट पर आपको जाना है। यहां पर आप जाएंगे, इस तरह का पेज आपको शो होगा, इस तरह का इंटरफेस आपको मिलेगा। रिजल्ट के सेक्शन में जाइएगा तो बेटा दो कैटेगरी का रिजल्ट अभी फिलहाल जारी हुआ है, एक लेबोरेटरी में और एक प्लांट ऑपरेटर में। तो जो भी रिजल्ट आप देखना चाहते हैं उसके रिस्पेक्टिव टैब पर आप क्लिक कर सकते हैं। तो देखिए आपको इस तरह की एक पीडीएफ खुल जाएगी, इस तरह की पीडीएफ खुल जाएगी जिसमें एप्लीकेशन नंबर, एप्लीकेंट का नाम, date of birth, category, skill test आपका कब होगा। जो स्किल टेस्ट का सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि स्किल टेस्ट का भी डेट यहाँ पर आ गया है, वेन्यू कहाँ होगा और रिपोर्टिंग टाइम क्या होगा, ये सब पूरा यहाँ पर आपको पीडीएफ में डिटेल मिल जाएगा। ये रहा लेबोरेटरी कैटेगरी में। अगर आप चाहते हैं प्लांट ऑपरेटर कैटेगरी में देखना तो आप इसी रिजल्ट के सेक्शन में दूसरे टैब पर यानी कि प्लांट ऑपरेटर की कैटेगरी में टिक कर, क्लिक कर सकते हैं। तो प्लांट ऑपरेटर में भी आपको देखिए आपका एप्लीकेशन नंबर, आपका नाम, आपको date of birth, category, skill test की डेट कब है और वेन्यू कहाँ है, रिपोर्टिंग टाइम क्या है, ये सब यहाँ पर आपको मिल जाएगा। तो बेटा रही बात, अब जो क्वेश्चन कुछ पेंडिंग है वो ये है कि सर जो स्टाइपेंडरी ट्रेनिंग कैटेगरी वन था उसका रिजल्ट कब आएगा, जिसमें मैकेनिकल की बहुत सारी सीटें थी उसका रिजल्ट कब आएगा। तो बेटा आपको वो भी रिजल्ट जल्दी से जल्दी देखने को मिलेगा, दो से तीन दिन के अंदर आपको वो भी रिजल्ट देखने को मिल सकता है। तो तैयार रहिए, हो सकता है क्या पता आज ही अपडेट हो जाए या दो से तीन दिन के अंदर आपको वो भी रिजल्ट देखने को मिल जाएगा। और बेटा आपको मैं बताऊं कि आज शाम को, आज शाम को, शाम को सात बजे से आठ बजे तक जो बच्चे मैकेनिकल वाले हैं, जो एसएससी जेई 2024 की तैयारी करना चाहते हैं, उनके लिए एक बहुत अच्छी न्यूज मैं लेके आ रहा हूं। वो आपको मैं रिवाइज करा रहा हूं पूरा का पूरा थर्मोडायनेमिक्स। देखिए ये हमारा सेशन है बेटा, पूरा का पूरा थर्मोडायनेमिक्स मैं आपको रिवाइज कराऊंगा सिर्फ एक ही क्लास में। शाम को सात बजे से क्लास होगी, एक ही क्लास में पूरी की थर्मोडायनेमिक्स जो भी आपका आएगा, इंपॉर्टेंट फार्मूला, इंपॉर्टेंट कंसेप्ट सब रिवाइज करेंगे। तो जरूर क्लास में आइएगा, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करेगा, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करेगा। Thank you so much.